चलिए अगला जो टॉपिक नंबर है, टॉपिक नंबर है सत्रह। टोटल कितने कवर कर रहे हैं? तैंतीस टॉपिक। तो सोलह नंबर टॉपिक इतिहास को आपने कवर कर लिया, उत्तर प्रदेश ऐतिहासिक तथ्य, अब पर्यटन से संबंधित तथ्यों को कवर करते। युगों की प्राचीन परंपरा की दृष्टि से उत्तर प्रदेश में बहुत से ऐसे स्थल हैं जिनका धार्मिक एवं सांस्कृतिक महत्व है। बहुत से ऐसे स्थल भी हैं जिन्हें तीर्थ नहीं कहा जा सकता, परंतु ऐतिहासिक और पर्यटन की दृष्टि से उनका बड़ा महत्व है। उत्तर प्रदेश में पर्यटन विभाग की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में की गई थी। मैत्रीय परियोजना का संबंध किससे है? तो मैत्रीय परियोजना का संबंध बौद्ध स्थलों के विकास हेतु है। पर्यटन संबंधी पेइंग गेस्ट योजना उत्तर प्रदेश में कब शुरू हुई? तो यह वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में। उत्तर प्रदेश का पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब हुई? तो उत्तर प्रदेश पर्यटन विकास निगम की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में की गई थी। उत्तर प्रदेश में पर्यटन निदेशालय की स्थापना कब हुई है? वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। उत्तर प्रदेश में पर्यटन को उद्योग का दर्जा कब मिला है? तो प्रथम पर्यटन नीति वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानबे के तहत। उत्तर प्रदेश की नई पर्यटन नीति कब की है? तो वर्ष 2018 चल रही है। माननीय कांशीराम पर्यटन प्रबंध संस्थान उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? यह लखनऊ में है, चिन्हट में। बढ़ते हैं आगे। अगला है उत्तर प्रदेश की जो स्थल हैं यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल स्मारक। तो यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल होने वाले स्मारक जो है उन्नीस सौ तिरासी में ताजमहल को शामिल किया गया। उन्नीस सौ तिरासी में आगरा किला को भी शामिल किया गया। तो आगरा किला और ताजमहल यूनेस्को की विश्व धरोहर स्मारक में शामिल हैं। तो ताजमहल, आगरा का किला और फतेहपुर सीकरी को उन्नीस सौ छियासी में। इसके अलावा यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक अमूर्त, तो अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल धरोहर एक तो वर्ष 2008 में रामलीला को शामिल किया गया और कुंभ मेला की जो कि लेटेस्ट है 2017 में शामिल किया गया है। तो यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में शामिल 2018 में रामलीला और दो, 2008 में रामलीला है और 2017 में कुंभ मेला है। और तीन जो है वो स्मारक हैं विश्व धरोहर सूची में। तिरासी में जो है आगरा का किला हो गया और ताजमहल है वो फतेहपुर सीकरी को उन्नीस सौ छियासी में।
इसके बाद उत्तर प्रदेश की जो हेरिटेज आर्क यहाँ पर देख पा रहे हैं, आगरा आप देख पा रहे हैं, लखनऊ हो गया, वाराणसी है, ठीक है। तो आगरा, लखनऊ और वाराणसी। अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश सांस्कृतिक तत्व, यानी आपका ये टॉपिक नंबर हो जाएगा अट्ठारह, तैंतीस टॉपिक कवर करने। तो अट्ठारह नंबर टॉपिक क्या है? उत्तर प्रदेश सांस्कृतिक तत्व। उत्तर प्रदेश के प्रमुख सांस्कृतिक संस्थान हैं। उत्तर प्रदेश में राज्य ललित कला अकादमी की स्थापना लखनऊ में उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में की गई थी। इसके बाद उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी की स्थापना लखनऊ में उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हुई, जिसका पूर्व नाम उत्तर प्रदेश संगीत नाट्य भारती था उन्नीस सौ तिरसठ में। उत्तर प्रदेश में कुषाण एवं गुप्त युगीन संस्कृति का एकमात्र संग्रहालय कहाँ पर है? मथुरा में है। भारतेंदु नाट्य अकादमी की स्थापना 1975 में लखनऊ में की गई। राष्ट्रीय कथक संस्थान उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? लखनऊ में है। जनजाति एवं लोक कला संस्कृति संस्थान उत्तर प्रदेश में कहाँ पर? लखनऊ में। तबला एवं सितार का जो आविष्कार किया वह उत्तर प्रदेश के अमीर खुसरो ने। कला एवं शिल्प महाविद्यालय कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश का कला एवं शिल्प महाविद्यालय लखनऊ में 1911 में स्थापित किया गया। उत्तर प्रदेश राजकीय अभिलेखागार कहाँ पर है? यह लखनऊ में है। उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में इलाहाबाद में स्थापित हुआ और उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में लखनऊ स्थानांतरित कर दिया गया। तो वर्तमान में उत्तर प्रदेश में राजकीय अभिलेखागार कहाँ पर है? लखनऊ में है। उत्तर प्रदेश मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में मोतीलाल नेहरू बाल संग्रहालय लखनऊ में है और उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में संस्थापित हुआ। उत्तर प्रदेश जैन विद्या शोध संस्थान कहाँ पर है? तो यह लखनऊ में है। उन्नीस सौ नब्बे में इसकी स्थापना की गई। उत्तर प्रदेश चलचित्र निगम की स्थापना कब हुई है? चलचित्र, तो उत्तर प्रदेश चलचित्र निगम की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई, जब भारतीय नाट्य अकादमी भी हुई थी स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर में। इसके बाद उत्तर प्रदेश में भारतीय कला भवन की स्थापना उन्नीस सौ बीस ईस्वी में वाराणसी में हुई। भारत खंडे संस्कृत विश्वविद्यालय, भारत खंडे संस्कृत विश्वविद्यालय कब? 2022 में, और इसका जो पूर्व नाम था वो मैरिस कॉलेज ऑफ म्यूजिक थी और 1926 में इसकी स्थापना हुई थी।
तो मैरिस कॉलेज ऑफ म्यूजिक की स्थापना 1926 में हुई। इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी में नाम बदल कर इसका भारत खंडी संगीत संस्थान रखा गया था उन्नीस सौ छाछठ में। वर्तमान में इसको जो है भारत खंडी संस्कृत विश्वविद्यालय का दर्जा मिल गया अब 2022 में। आगे बढ़ते हैं। अगला फैक्ट संबंधित है उत्तर प्रदेश के जो उत्सव महोत्सव एवं उनसे संबंधित जिले हैं। तो उत्तर प्रदेश में सरधना महोत्सव मेरठ में होता है। झांसी महोत्सव जो कि आयुर्वेद महोत्सव है तो ये झांसी में होता है। ताज महोत्सव, राम बारात उत्सव, सुलह कुल उत्सव जो कि हिंदू मुस्लिम एकता की बात करता है। तो ये एक उत्सव है, उत्सव हिंदू मुस्लिम एकता, एक मेला होता है हिंदू मुस्लिम एकता के लिए मेला, तो नवचंदी मेरठ में होता है, ठीक है। तो ये आगरा हो गया सुलह कुल उत्सव। कल्कि महोत्सव संभल में है। लखनऊ महोत्सव लखनऊ में होता है। कबीर उत्सव संत कबीर नगर में। बौद्ध महोत्सव कुशीनगर में होता है। बुद्ध महोत्सव सारनाथ में व गंगा महोत्सव वाराणसी में। त्रिवेणी महोत्सव व वाटर स्पोर्ट महोत्सव कहाँ पर होता है? तो त्रिवेणी संगम यानी प्रयागराज। कजली महोत्सव कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में महोबा में होता है। सोन महोत्सव से सोनभद्र होगा। कन्नौज पर्यटन उत्सव, तो कन्नौज पर्यटन उत्सव कन्नौज होगा। लठमार होली जो कि बरसाना में व यमुना महोत्सव मथुरा में होता है। सैफई महोत्सव इटावा में होता है। बिठूर गंगा महोत्सव बिठूर यानी कानपुर नगर में। बौद्ध महोत्सव कहाँ पर? तो श्रावस्ती में। तो एक बौद्ध महोत्सव हो गया श्रावस्ती वाला, और ये बौद्ध महोत्सव कुशीनगर में भी। कंपिल महोत्सव व बौद्ध महोत्सव, तो बौद्ध महोत्सव आप देख पा रहे हैं फर्रुखाबाद भी है, श्रावस्ती भी है और कुशीनगर भी है। तो ये हो गए उत्तर प्रदेश के उत्सव महोत्सव एवं उनसे संबंधित जिले। बढ़ते हैं आगे। अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश के प्रमुख मेले हैं, उनसे संबंधित जिले हैं। तो आइए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं नवचंदी मेला मेरठ में। तो यह हिंदू मुस्लिम एकता की बात करता है, मेला है। तो R O A R O P C S R O A R O P C S prelim 2021 में पूछा गया है। नवचंदी मेरठ मेला, ठीक है, तो कहाँ पर होता? मेरठ में। ध्रुपद मेला वाराणसी में। नककटैया मेला जो कि रथ यात्रा और ध्रुपद, ये सभी क्या है? वाराणसी में होंगे। शाकंभरी देवी मेला सहारनपुर, विंध्याचल देवी मेला मिर्जापुर में, हरिदास जयंती वृंदावन मथुरा में, बटेश्वर मेला जो कि एक पशु मेला है और ऊँट मेला है, तो यह नवरात्र गणसौर मेला, कैलाश मेला, ये सभी आगरा में होंगे। सोरो मेले का आयोजन कासगंज में होता है। सैयद सालार उर्स मेला बहराइच में लगता है। रामायण मेला चित्रकूट में होता है। ढाई घाट मेला शाहजहांपुर में होता है। खिचड़ी मेला, तो खिचड़ी मेला गोरखपुर में, देवी पाटन मेला बलरामपुर में, परिक्रमा मेला अयोध्या व रामायण मेला अयोध्या में होंगे। तो परिक्रमा और रामायण मेला कहाँ पर हो जाएंगे? अयोध्या। गोविंद साहब मेला अंबेडकर नगर, गढ़मुक्तेश्वर मेला हापुड़ में, बलसुंदरी देवी मेला जो कि अनूप शहर बुलंदशहर में होता है, और शिल्प मेला हो गया, महाकुंभ मेला जो कि हर बारह साल पर लगता है, और अर्ध कुंभ मेला, तो अर्ध कुंभ मेला आप जानते हो अर्ध को हटा कर के यहाँ पर कुंभ कर दिया गया है। योगी जी आते हैं और कहते हैं अर्ध नहीं होगा, अब कुंभ मेला होगा, कुंभ और महाकुंभ। तो कुंभ मेला छः वर्ष का होगा। माघ मेला देखोगे तो प्रतिवर्ष माघ में होता है। तो ये सभी क्या हो जाएंगे? शिल्प मेला, महाकुंभ मेला बारह वर्ष वाला, कुंभ मेला छः वर्ष वाला और माघ मेला, ये सभी जो है प्रयागराज से संबंधित होंगे। फाल्गुन मेले का आयोजन रामपुर में होता है। ददरी मेला, तो ये भी एक पशु मेला है, जैसे कि बटेश्वर हो गया आपका आगरा वाला, तो यह ददरी मेला बलिया का, ये भी पशु मेला है। कालिंजर मेला बांदा का हो गया। देवा शरीफ मेला बाराबंकी में लगता है। बेरिया घाट मेला हरदोई में लगता है। गोला गोकर्णनाथ मेला लखीमपुर खीरी में, मनकपुर मेला, रामनगरिया मेला, श्रृंगार श्रृंगी रामपुर मेला व श्रावणी मेला, ये सभी फर्रुखाबाद में लगते हैं। नोट क्या है कि उत्तर प्रदेश में प्रतिवर्ष लगभग 2250 मेले के आयोजन होता है। तो उत्तर प्रदेश में लगभग जो है हर साल कितना 2250 मेले का आयोजन होता है, जिसमें कि सर्वाधिक मेले का आयोजन मथुरा में छियालीस मेले प्रति वर्ष होता, ठीक है, तो छियासी, ठीक है। तो यदि एग्जाम में पूछा जाता है उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मेले का आयोजन कहाँ पर होता है, तो आप कहोगे मथुरा में। फिर कानपुर हमीरपुर है सेवेंटी नाइन है, झांसी अठहत्तर है, आगरा बहत्तर है, फतेहपुर में सत्तर होते हैं। इस तरह आप देख पा रहे हैं। तो यहाँ से फैक्ट आपकी क्या निकल के आ रहा है कि सर्वाधिक मेले का आयोजन उत्तर प्रदेश में मथुरा में होता है, प्रतिवर्ष छियासी और लगभग जो है बाईस सौ पचास मेले का आयोजन होता है उत्तर प्रदेश में हर साल। अब बढ़ते हैं सांस्कृतिक उत्सव संबंधित तथ्य देख लिया उत्तर प्रदेश का। अब हो गया अगला जो टॉपिक नंबर है वो टॉपिक नंबर होगा उन्नीस।
ठीक है, तो टॉपिक उन्नीस ने इसको आप हटा ही दो, ये भी सांस्कृतिक उत्सव में भी आप शामिल कर लोगे, क्योंकि ये भी शायद सांस्कृतिक ही तत्व होंगे। तो मेले के बाद आप यहाँ पर देखो उत्तर प्रदेश के लोक नृत्य एवं संबंधित क्षेत्र है, जो कि अक्सर पूछ भी लिया जाता है मिलान करने को आप। तो कर्मा जो नृत्य है यह मिर्जापुर और सोनभद्र जिले से संबंधित होगा। कार्तिक गीत बुंदेलखंड का है, सायरा नृत्य बुंदेलखंड में होता है। धोबिया राग नृत्य जो है ये पूर्वी उत्तर प्रदेश का है। दीपावली नृत्य बुंदेलखंड का है। चौरसिया नृत्य जौनपुर का, नटवरी नृत्य पूर्वी उत्तर प्रदेश का, राई नृत्य बुंदेलखंड का, पाई डंडा नृत्य बुंदेलखंड, चरकुला नृत्य ब्रजभूमि का। यदि इन सबको आपको डिटेल में पढ़ना है कि कर्मा नृत्य कब होता है, पाई डंडा नृत्य कब किया जाता है, इसके लिए आपको बारह घंटे वाली मैराथन अच्छे से कवर कीजिए, जहां पर डिटेल में मिलेगा। साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलेंगे। तो यूथ पब्लिकेशन वाली बुक बीस चैप्टर एक ही वीडियो में बारह घंटे का मैराथन आपको मिल जाएगा, जहां पर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी अच्छे से कवर कर पाएंगे डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ। अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश की लोकगीत व संबंधित क्षेत्र हैं। तो आल्हा जो लोकगीत है बुंदेलखंड रीजन का है, बिरहा पूर्वांचल का है, कजरी मिर्जापुर, रसिया जो है यह ब्रज, ब्रजभूमि क्षेत्र के हैं। अगला दिया है उत्तर प्रदेश के मुख्य नाट्य संस्थाएं व संबंधित जिले हैं। तो मध्यम नाट्य संस्थान कहाँ पर उत्तर प्रदेश में? गाजीपुर में। अभिनय ज्योति संस्थान ये आपको वाराणसी में मिलेगा। स्वास्तिक मथुरा में है, रूपांतर गोरखपुर में, नेहरू बाल भवन प्रयागराज में, श्री नाट्यम वाराणसी में, साधना नाट्य कला केंद्र गाजियाबाद में, यायावर लखनऊ में है और भारतीय नाट्य जन नाट्य संघ आगरा में है। अगला है उत्तर प्रदेश की भाषा विभाग और संबंधित स्थान। तो उत्तर प्रदेश भाषा संस्थान कहाँ पर है? तो यह लखनऊ में है। उत्तर प्रदेश सिंधी अकादमी कहाँ पर है? लखनऊ में। उत्तर प्रदेश पंजाबी अकादमी कहाँ पर है? तो लखनऊ में। उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान तो यह भी लखनऊ में। हिंदुस्तानी एकेडमी कहाँ पर है? तो प्रयागराज में है। और उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थानम कहाँ पर है? लखनऊ में है। उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी कहाँ पर है? लखनऊ में है। स्वर्गीय फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी कहाँ पर है? यह लखनऊ में है। तो आप देख पा रहे हैं सिर्फ सिर्फ हिंदुस्तानी एकेडमी को छोड़ दो जो कि प्रयागराज में है, बाकी सभी जो भाषा विभाग संबंधित संस्थान है उनको आप लखनऊ आंख मूंद के लगा देना। उत्तर प्रदेश भाषा संस्थान, सिंधी अकादमी, पंजाबी अकादमी, हिंदी संस्थान हो गया, उर्दू अकादमी हो गया, फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी, ये सभी लखनऊ। हिंदुस्तानी एकेडमी केवल प्रयागराज में है, बाकी सभी लखनऊ में। और इस तरह आपने टॉपिक नंबर 18 कंप्लीट किया। अगला जो टॉपिक नंबर है, टॉपिक नंबर है 19, उत्तर प्रदेश साहित्य एवं साहित्यकार। तो वृंदावन लाल वर्मा देखेंगे साहित्य, उनका साहित्य है मृगनयनी झांसी की रानी, कबीरदास का साखी शबद रमैनी है, हरवंश राय बच्चन का मधुशाला मधुबाला निशा निमंत्रण, जैनेन्द्र कुमार के हैं साहित्य संचय, परख सुनीता, फांसी एक रात, ध्रुव यात्रा एक दिन, तो एक रात एक दिन सभी किसके? जैनेन्द्र कुमार की। वातायन ये किसका है? जैनेन्द्र कुमार आदि। सूरदास का सूरसागर है, साहित्य लहरी है। राहुल सांकृत्यायन की वोल्गा से गंगा तक है। महावीर प्रसाद द्विवेदी की साहित्य देखोगे तो सरस्वती जो कि एक मासिक पत्रिका का संपादन करती थी। रैदास का देखोगे तो बाबी नामक फुड़कल छंदों की रचना है। कारवां गुजर गया किसका है? तो यह गोपाल दास सक्सेना नीरज का। चौखे चौपदे, पद्म प्रसून, प्रिय प्रवास, वैदेही, वनवास, पारिजात आदि ये सभी पंडित अयोध्या प्रसाद उपाध्याय हरि अवध के हैं। रानी केतकी की कहानी किसका है? तो यह मुंशी इंशा अल्लाह खां का। महादेवी वर्मा का साहित्य देखेंगे तो निहार है, रश्मि है, नीरजा है, सांध्य गीत यामा, स्मृति की रेखाएं हैं। मैथिली शरण गुप्त की जो कि एक राष्ट्र कवि की इनको उपाधि मिली, यह साकेत, यशोधरा, जयद्रथ बध, भारत भारती। तो भारत भारती किसका है? मैथिली शरण गुप्त का। द्वापर भी मैथिली शरण गुप्त। भारतेंदु हरिश्चंद्र, तो इनका भारत दुर्दशा है, प्रेम तरंग है, चंद्रावली, कश्मीर कुसुम, कवि वचन सुधा पत्रिका जो रही, ये सभी भारतेंदु हरिश्चंद्र से संबंधित होंगे। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन आज्ञेय का कौन सा है? तो शेखर एक जीवनी किसकी है? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन आज्ञेय की। मलिक मोहम्मद जायसी की क्या है? पद्मावत हो गई, अखरावट है, आखिरी कलाम।
प्रताप नारायण मिश्र की हठी हमीर है। हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा भालभट्ट की आत्मकथा है। सुमित्रानंदन पंत का कौन सा तो वीणा हो गया, ग्रंथि है, युगांतर है, उत्तरा है, पल्लव, ग्राम्य आदि। जयशंकर प्रसाद का क्या कामायनी है, कंकाल है, ईरावती है, तितली है, ध्रुव स्वामिनी। डॉक्टर संपूर्णानंद द्वारा अंतर्राष्ट्रीय विधान है, चीन की राज्य क्रांति, भारत का देशी राज्य, सम्राट हर्षवर्धन, महात्मा गांधी, समाजवाद आदि किसके हैं? डॉक्टर संपूर्णानंद के। इसके बाद आप देखोगे मुंशी प्रेमचंद का कौन सा गबन हो गया, गोदान है, सेवा सदन, कर्मभूमि, रंगभूमि, निर्मला आदि प्रमुख उपन्यास हैं। बड़े भाई साहब, पंच परमेश्वर, पूस की रात, ईदगाह, शतरंज के खिलाड़ी, कफन, नमक का दरोगा आदि प्रसिद्ध कहानियां हैं मुंशी प्रेमचंद की। तो इस तरह आपने टॉपिक नंबर 19 कवर किया, साहित्य एवं साहित्यकार। अगला जो टॉपिक नंबर है वो है 20, जो कि उत्तर प्रदेश की पत्रकारिता से संबंधित है। तो उत्तर प्रदेश हिंदी पत्रकारिता एवं संबंधित प्रकाशन क्षेत्र है। उदंत मारतंड, उदंत मारतंड की संपादक पंडित युगल किशोर शुक्ल हैं और इसका प्रकाशन कलकत्ता से हुआ करता था। बनारस अखबार यह उत्तर प्रदेश से प्रकाशित पत्रों में पहला हिंदी पत्र है। तो उत्तर प्रदेश का पहला जो हिंदी पत्र है कौन सा है? बनारस अखबार है और इसका प्रकाशन वाराणसी से होता था। ब्रह्म ज्ञान प्रकाश जो कि केशव चंद्र सेन द्वारा और इसका प्रकाशन बरेली से होता था। सर्वोपकारक एवं ज्ञान प्रकाश तो यह है आगरा से जो है इसका प्रकाशन होता था। तो ब्रह्म ज्ञान प्रकाश केशव चंद्र सेन द्वारा है जो कि बरेली से होता था। और ज्ञान प्रकाश और सर्वोपकारक, तो सर्वोपकारक एवं ज्ञान प्रकाश ही आगरा से प्रकाशन होता था इस पत्र का। प्रजाहित पत्र का प्रकाशन इटावा से होता था। आनंद का दम्बिनी इसकी संपादक बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन है और इसका प्रकाशन मिर्जापुर से होता था। आज, तो आज की संपादक शिवप्रसाद गुप्त और यह एक पत्र राष्ट्रीय आंदोलन 1920 से 1947 तक रहा, जो कि समग्र दस्तावेज के रूप में। सूरज प्रकाश के संपादक गणेशी लाल थे और प्रकाशन आगरा से होता था। सर्वहितकारक जिसकी संपादक शिव नारायण थे, इसका प्रकाशन आगरा से। तत्वबोधनी की संपादक गुलाब शंकर और प्रकाशन बरेली से। भारत पत्रिका का प्रकाशन लखनऊ से हिंदू एवं उर्दू दोनों भाषाओं में होता था।
तो इस तरह आपने कवर किया पत्रकारिता से संबंधित तथ्यों को। आगे बढ़ते हैं। अगला फैक्ट है उत्तर प्रदेश उर्दू पत्रकारिता एवं संबंधित तथ्य। पहले आपने किया हिंदी खबर, अब उर्दू से संबंधित। तो हिंदी भाषी प्रांतों का नगरी नागरी लिपि में उर्दू मिश्रित पहला जो हिंदी पत्र है वह बनारस अखबार है और इसका प्रकाशन 1845 में राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ने निकाला था। कामरेड तथा हमदर्द अखबार का प्रकाशन मौलाना मोहम्मद अली जौहर द्वारा। उत्तर प्रदेश से प्रकाशित उर्दू का पहला अखबार, इंपॉर्टेंट, उर्दू का पहला जो अखबार है प्रकाशित यह जो है सदरुल है, जो कि उत्तर प्रदेश की प्रकाशन विभाग के अनुसार सदरुल है। जबकि अखबार प्रकाशन अठारह सौ अड़तालीस में आगरा से, संपादक देखोगे तो प्रोफेसर सीफेंग आगरा कॉलेज के रहे। तो उर्दू का पहला जो प्रकाशित अखबार है वो है सदरुल। अगला दिया है कि असदुल अखबार जो है जो कि साप्ताहिक है और इसका प्रकाशन आगरा से मुंशी कमरुद्दीन द्वारा होता था। लखनऊ से प्रकाशित उर्दू का पहला अखबार, लखनऊ से प्रकाशित, तो उत्तर प्रदेश से प्रकाशित होने वाला उर्दू का पहला अखबार है सदरुल, जबकि लखनऊ से प्रकाशित होने वाला उर्दू का पहला अखबार है लखनऊ अखबार और इसका प्रकाशन लालजी द्वारा होता था। भारत में प्रकाशित उर्दू का पहला अखबार कौन सा है? तो भारत में उर्दू का पहला अखबार जाम ए जहानुमा है। उत्तर प्रदेश में पहला उर्दू का सदरुल है। लखनऊ में उत्तर प्रदेश लखनऊ का पहला है लखनऊ अखबार। तो भारत में प्रकाशित उर्दू का पहला अखबार जाम ए जहानुमा है, जिसका प्रकाशन 1822 में कलकत्ता से हुआ और इसकी संपादक सदा सुखलाल उत्तर प्रदेश की मिर्जापुर के निवासी थे। तो इस तरह आपने उत्तर प्रदेश उर्दू पत्रकारिता उनसे संबंधित तथ्यों को कवर किया और इसी 50 पेज के साथ पूरा का पूरा टॉपिक नंबर आपका 20 कंप्लीट हो जाता है।